चलिए इसके पीछे के वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन को सम, इंट्रोडक्शन समझा था डेसिमल्स के, ठीक है। इसका क्या मतलब इंट्रोडक्शन दिया था इस पीछे के लेक्चर में। चलिए इस लेक्चर से हम लोग एट डेसिमल टू टेंथ्स क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। देखिए, और कैसे नंबर्स डेसिमल्स को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है नंबर लाइन पे, और उसको कैसे लिखा जाता है, एक्सपेंडेड फॉर्म में दिया जाता है उसको, मतलब कि छोटे फॉर्म में लिखा, लिख, लिखना होता है, तो उस चीज़ को हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। चलिए, Ravi and Raju measure the length of their pencil. Ravi and Raju, ये रवि की पेंसिल होगी, ये मान लो कि राजू की पेंसिल होगी, ठीक है। Ravi pencil was seven centimetre five millimetre. Ravi की पेंसिल जो है ये सेवन सेंटीमीटर और फाइव मिलीमीटर है। वहीं पे राजू की जो पेंसिल है ये एट सेंटीमीटर और थ्री मिलीमीटर है। Can you express this length in centimetre using decimal? क्या आप इस लेंथ को जिसमें मिलीमीटर दिया है इसमें मिलीमीटर दिया है, क्या इसको चेंज करके आप इसको डेसिमल में लिख के सेंटीमीटर में आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं? तो देखिए कैसे किया गया है। वे सबसे पहले आपको पता होगा, we know that ten millimetre में कितना सेंटीमीटर है, वन सेंटीमीटर होता है, ठीक है। तो उसी प्रकार यहाँ कितना है, पाँच मीटर मीटर है, तो र-, र-, रवि के पेंसिल में पाँच मिलीमीटर एक्स्ट्रा है, तो पाँच मिलीमीटर में कितना सेंटीमीटर होगा, एक मिनट में कितना होगा, वन बाई टेन होगा, तो पाँच में कितना हो जाएगा, पाँच में हो जाएगा फाइव बाई टेन हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, फाइव बाई टेन। तो फाइव मिलीमीटर को हम फाइव बाई टेन, आपको बताया था मैंने कि इसको फ्रैक्शन में कैसे फाइव बाई टेन सेंटीमीटर लिखेंगे, ठीक है। चलिए पाँच मिलीमीटर हो गया, पता चल गया आपको फाइव बाई टेन सेंटीमीटर। उसी प्रकार राजू की पेंसिल में थ्री मिलीमीटर है, तो एक मिलीमीटर में टेन मिलीमीटर में वन सेंटीमीटर होता है, ठीक। तो थ्री मिलीमीटर में कितना होगा, तो थ्री में वन से गुना करेंगे, three into one by ten, तो मतलब three by ten centimetre. Three millimetre is equal to three by ten centimetre. अब देखिए <clears throat> अब दोनों सेंटीमीटर में आ गया। एक तो सेवन सेंटीमीटर पहले से था हमारे पास, सेवन सेंटीमीटर प्लस कितना बताइए, फाइव बाई टेन सेंटीमीटर, ठीक है। और दूसरा था एट सेंटीमीटर, ये मिलीमीटर को हमने सेंटीमीटर बदला है, ठीक है, क्योंकि सेंटीमीटर में हम लिखना है, plus three by ten centimetre. अब देखिए, जैसे फाइव बाई टेन है तो इसको क्या बोलते हैं, फाइव टेंथ बोलते हैं, फाइव टेंथ, ये जो टेंथ है ना इसको बोलते हैं टेंथ। और थ्री बाई टेंथ इसको क्या बोलेंगे, थ्री टेंथ्स बोलेंगे, ठीक है। समझा रहा हूँ इसलिए थोड़ा इधर उधर लिख रहा हूँ मैं आप लोग को। तो इसको फाइव टेंथ बोलेंगे, इसको थ्री टेंथ बोलेंगे, ठीक। अब देखिए, अब देखिए now length of Ravi pencil equal to five centimetre five millimetre. अब देखिए seven centimetre and five tenth centimetre. अब इसको डेसिमल में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, तो क्या करना है आपको, यहाँ टेंथ होगा तो five decimal seven decimal five centimetre लिख दीजिएगा, क्योंकि ये फाइव जो है टेंथ में है, ठीक। चलिए अब दूसरे वाले को रवि राजू के पेंसिल को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, एट सेंटीमीटर और क्या तीन बाई टेंथ सेंटीमीटर, तो एट डेसिमल थ्री सेंटीमीटर। देखिए eight centimetre three tenth of centimetre, तो एट डेसिमल थ्री, ठीक है, समझ गए। अभी और इसको हम लोग गहन अध्ययन करेंगे, ये बस आपको समझाने के लिए था एग्जाम्पल से। अभी चलते हैं आगे और आप लोगों को क्लियर होता जाएगा, टेंशन मत लीजिएगा, क्लियर आगे हो जाएगा। देखिए let us recall what we have learned earlier. हम पहले क्या पढ़े थे इसको रिकॉल करते हैं। If we show units by block then one unit is one block. अगर इस पूरे ब्लॉक को एक यूनिट मानते हैं तो पूरे एक ब्लॉक, एक, एक यूनिट, एक ब्लॉक को एक यूनिट मानेंगे, ठीक है। Two units are two blocks, two units are two blocks, ये दो यूनिट होंगे दो ब्लॉक्स होंगे, and so on. One blocks divided into ten equal parts. एक ब्लॉक जो ये दिया गया उसको दस भाग में बांटा गया, one two three four five six ten, means each part is one third, one tenth. मतलब कि हर एक पार्ट जो होगा, जैसे कि एक ब्लॉक ये वाला, ये वाला जो पार्ट है ये वन टेंथ है, क्योंकि टोटल कितने हैं टेन है, उसमें से एक ब्लॉक ले रहे हैं तो वन टेंथ हो गया। देखिए वन टेंथ, इसको लिखेंगे कैसे, one tenth, one by ten भी पढ़ सकते हैं, लेकिन डेसिमल पढ़ेंगे तो वन टेंथ पढ़ेंगे समझने के लिए। Of in two part sets two tenth, अगर दो पार्ट लेंगे तो टोटल कितने हैं दस है, तो टू बाई टेन, ये सब फ्रैक्शन में पढ़ लिया है, तो टू टेंथ इसको बोलेंगे। फाइव पार्ट लेंगे तो फाइव टेंथ पढ़ेंगे इसको, ठीक है। और ऐसे ही सिक्स पार्ट लेंगे तो सिक्स टेंथ पढ़ेंगे, सेवन पार्ट लेंगे तो सेवन टेंथ पढ़ेंगे, ठीक है, वही बात है। A combination of two block and three parts tenth will be recorded as two blocks. ये पूरा टू ब्लॉक्स हो गया, ठीक है। ये टू ब्लॉक्स को हम अलग लिख देंगे वंस की जगह पे। और टेंथ कितना बोला, थ्री पार्ट्स ले रहा था, इसमें से थ्री पार्ट्स लेना है, ऐसे वाला तीन लेने हैं, ठीक है। तो थ्री टोटल कितने थे, टेन में से थ्री ले लिया, तो इसको क्या बोलेंगे, ये देखिए ये यहाँ लिखा हुआ है टू, टू के स्थान पे वंस के स्थान पे टू है और टेंथ के स्थान पे थ्री है, तो थ्री टू डेसिमल थ्री इसको लिखेंगे, ठीक है। I can be written, it can be written as two decimal three and read as two point three, two point three इसको पढ़ेंगे, ठीक। क्या बोलेंगे, it can be written as two, two point three and read as, इसको लिखेंगे टू पॉइंट थ्री, क्योंकि टोटल टू ब्लॉक हमने ले लिया, उसमें से तीन ये पार्ट ले लिया है, तो तीन पार्ट को टोटल एक ब्लॉक में कितने पार्ट है, टेन पार्ट थे, तो थ्री बाई टेन लिखेंगे, और टू ब्लॉक मतलब कि ट्वेंटी पार्ट थे, ठीक है, तो ट्वेंटी थ्री पार्ट टोटल हो जाएंगे, ठीक है, क्योंकि दो ब्लॉक है, एक ब्लॉक में दस है, दस होने का बीस, तो उसको डेसिमल में कैसे लिखना था ये आपको समझाया है। चलिए दूसरा समझाते हैं।
आप समझ जाएंगे। ये वाला जब हम लोग करेंगे ना, ये वाला चीज़, ये वाला चीज़ को हम लोग करेंगे तो आप लोग समझ जाएंगे। थोड़ी दिक्कत हो रही होगी, तीन चार उदाहरण देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, एक उदाहरण से समझ में नहीं आएगा। अब देखिए let us look at another example, इसलिए बहुत सारा एग्जाम्पल दिया गया है यहाँ पे। देखते हैं दूसरे एग्जाम्पल को। Where we have more than ones, each tower represent ten units. और टावर बना one two three four five six seven eight nine ten, ये टेन है, टेन है, ठीक है, ठीक है। और प्लस में ये हर एक तीन पार्ट में है, one two three, one two three four five six, one two three four five. अब देखिए अब इसको कैसे लिखेंगे, टेंस के स्थान पर कितने हैं, टेंस कितने हैं, ये टेंस, ये टेंस बॉक्स कितने हैं, क्योंकि इसमें दस है ना, टेंस बॉक्स कितने हैं तो दो हैं, ये देखिए दो लिखा है। वंस बॉक्स कितने हैं, वन टू थ्री, तीन हैं, ठीक है। अब देखिए ये वाले कितने हैं, पाँच है, लेकिन कितने स्थान पे हैं, one by five by tenth के स्थान में। टोटल कितने हैं, एक ब्लॉक में पाँच है, ठीक, एक ब्लॉक में पाँच है, एक ब्लॉक में सॉरी दस है बॉक्स, तो फाइव बाई टेंथ दस, तो दस में एक ब्लॉक में दस में से पाँच लिया गया है, इसमें पाँच लिया गया तो कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, फाइव बाई टेन रिप्रेजेंट करेंगे। अब इसको कैसे लिखेंगे, ये दो ब्लॉक्स है तो ये ट्वेंटी हो गया, दस और दस बीस, ये प्लस थ्री बॉक्स है और प्लस ये फाइव में से इसमें से पाँच से काटा गया है तो फाइव बाई टेन। इसको कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ट्वेंटी या प्लस थ्री, ये एक एक तरह का ट्वेंटी थ्री लिख सकते हैं इसको, और डेसिमल है, ये टेंथ में है तो फाइव इधर लिख देंगे, ठीक, ट्वेंटी थ्री डेसिमल फाइव हो गया, ठीक, समझ में आ रहा है आप लोगों को। चलिए इसको पढ़ेंगे कैसे, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव पढ़ेंगे कैसे, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव। समझ में दिक्कत हो रही होगी आपको आगे, लेकिन बच्चे अच्छे से समझ में आ जाएगा बच्चे। देखिए टेंस कितने हैं, टेंस के स्थान पे आपने पढ़ा होगा ones tens thousands, one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, ऐसे पढ़ा होगा ना, वैसे ही देखिए टेंस हो गया, वंस हो गया, ये टेंस हो गया। अब देखिए इसको पढ़ेंगे कैसे, ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव। अब देखिए can you now write the following as decimal. अब डेसिमल कैसे होता है उसको लिखना है। देखिए ये देखिए फाइव हंड्रेड क्योंकि फाइव है, प्लस टेंस के स्थान पे थर्टी, वन के स्थान पे एट, ठीक, और टेंथ है तो यहाँ भी वन है तो वन बाई टेन हो गया, ठीक। अब देखिए इसको लिखेंगे कैसे, five, five hundred thirty eight, तो five hundred thirty eight decimal, ये वन बाई टेन वन, ठीक है, five hundred thirty eight point one इसको रीड करेंगे, ठीक है, पहले वाले को।
दूसरे वाले को कैसे करेंगे समझिए, ये हंड्रेड के स्थान पे टू है तो टू हंड्रेड लिख दिया, टेंस के स्थान पे सेवन है तो सेवेंटी लिख दिया, ठीक है। टेंस के स्थान पे सेवन है तो सेवन टेन सेवेंटी हो गया ना। ये आगे आप लोग पढ़ेंगे, एक्सपेंशन पढ़ना पढ़ा होगा आप लोगों ने। वन के स्थान पे थ्री है तो थ्री लिख दिया, और टेंथ के स्थान पे कितना है तो फोर, तो फोर बाई टेंथ मतलब दस भाग उसका, तो टेन बाई फोर। तो कैसे इसको इस तीनों को जोड़ देंगे, टू हंड्रेड सेवेंटी थ्री और टेंथ में है डेसिमल फोर, ठीक। तीसरा है टेंथ हंड्रेड के स्थान में थ्री है, टेंथ के स्थान में फाइव है, वन के स्थान में फोर है, टेंथ के सिक्स है। अब देखिए हंड्रेड के स्थान में थ्री है तो थ्री हंड्रेड हो गया, टेंथ के स्थान में फाइव है तो फिफ्टी हो गया, वन के स्थान में फोर है तो फोर हो गया, और टेंथ के स्थान में सिक्स बाई टेंथ हो जाएगा। तो इस सबको जोड़ेंगे तो three hundred fifty four decimal six, क्योंकि टेंथ के स्थान पे सिक्स है। समझ गए। चलिए एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, शायद यहाँ कन्फ्यूजन हो रहा हो आपको। जैसे कि मान लीजिए कि कोई नंबर है थ्री टू वन फाइव, ये होता है आपके वंस, ये होता है टेंस, ये हो गया हंड्रेड, ये हो गया थाउजेंड। इसी प्रकार टेन थाउजेंड आ जाएगा, टेन थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है, फिर लाख आ जाएगा, टेन लाख हो जाएगा, उसी प्रकार बढ़ते जाएगा। ये वंस हो जाएगा, ये टेंस हो जाएगा, ये हंड्रेड हो जाएगा, ये थाउजेंड हो जाएगा, ये टेन थाउजेंड हो जाएगा, ये लाख हो जाएगा, टेन लाख, फिर करोड़, टेन करोड़, ऐसे ही बढ़ते रहेगा, ठीक है। ये आपको एक्सपेंशन होता है नंबर्स का, ठीक। और डेसिमल में कैसे चलता है, डेसिमल में उल्टा चलता है, मैं आपको बताता हूँ। मान लो thirty five point seven five है ये, क्योंकि जब हम लोग करते थे ये वन, इसमें वंस के जगह पे क्या होता है, डेसिमल बोलते हैं, ठीक है, वंस ये हो जाएगा, ऐसे पढ़ते थे हम लोग, ये वंस टेंस हंड्रेड, ऐसा क्या होता है यहाँ ये वन डेसिमल को नहीं पढ़ेंगे कुछ, डेसिमल को पॉइंट पढ़ेंगे, ये हो जाएगा टेंथ, ये हंड्रेड, ये हो जाएगा थाउजेंथ, टी एच लग, लास्ट में लग जाएगा, ठीक है। इतना आप लोग याद रखिएगा। चलिए, write the length of Ravi and Raju pencil in centimetre using decimal. जैसे कि पीछे वाला जो था हम लोगों ने देखा था रवि एंड राजू के पेंसिल का डेसिमल में तो कैसे लिखे थे, देखिए seven decimal five centimetre, eight decimal three centimetre, ठीक है, वही बोल रहा है, कहाँ गया यार, अरे यार एक बार में आता नहीं है। Write the length of Ravi and Raju pencil in centimetre using decimal हो गया। Make three more example similar to the one given in question one and solve them. ऐसे ही आपको और तीन एग्जाम्पल देना है। मैंने लगे ये इसी ये बॉक्स ये रहने देते हैं, बॉक्स की जगह पे ये फाइव की जगह पे हम लोग एट मान लेते हैं, थ्री की जगह पे नाइन मान लेते हैं, वन की जगह पे टू मान लेते हैं, वन टेंथ की जगह पे यहाँ पे मतलब मान लेते हैं फाइव।
इसका क्वेश्चन कैसे का, ये हंड्रेड के स्थान पे है, ये टेंस के स्थान पे है, ये वंस है और ये टेन, वन टेंथ है, ठीक। तो वन ये हंड्रेड के स्थान पर तो ये एट हंड्रेड हो गया, ये टेन के स्थान पर तो टेन में नाइन, नाइन से गुना करें नाइन्टी हो गया, ये वन के स्थान पर तो टू हो गया, प्लस वन टेंथ है तो वन बाई फाइव हो गया, टेंथ है तो वन बाई फाइव हो गया, तो कितना हो जाएगा eight hundred ninety two decimal five, ठीक। और दो एग्जाम्पल बाकी है, ये देखते हैं। वंस के स्थान पे, वंस के स्थान पे नाइन ले लेते हैं, टेंस के स्थान पे एट ले लेते हैं, हंड्रेड के स्थान पे नाइन ले लेते हैं, टेन के स्थान पे एट, वन के स्थान पे टू और वन टेंथ के, टेंथ के स्थान, स्थान पे फाइव ले लेते हैं। इसको क्या हो जाएगा nine hundred eighty two decimal five, ठीक है। टेंथ मतलब कि पॉइंट उसके बाद आ जाएगा, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। हंड्रेड के स्थान पे सेवन ले लेते हैं, टेंथ के स्थान पे टू लेते हैं, वंस के स्थान पे वन लेते हैं और टेंथ के स्थान पे सेवन लेते हैं। तो ये वन हंड्रेड के स्थान पे तो सेवन हंड्रेड हो गया, प्लस टेन के स्थान पे ट्वेंटी हो गया, वन के स्थान पे वन हो गया और टेंथ वन बाई सेवन हो गया, ठीक है, सेवेंटी हो गया, ठीक है, वन बाई सेवेंटी होगा। अब देखिए तो कैसे करेंगे, वन बाई टेन, सॉरी one by ten हो जाएगा, ठीक है। यहाँ सेवन तो one by seven by ten होगा, ठीक है। तो seven hundred twenty one decimal seven, ठीक। ये शायद मैंने आपको गलती पहले दे देते, देखिए ये पहला वाला क्वेश्चन है five hundred plus three hundred, ये वाला बना रहे हैं, ठीक है भाई। अब plus eight plus one by tenth, तो ये जगह five hundred thirty eight decimal one, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन होगा आपका, ये जाएगा two hundred plus seventy plus three plus four by ten, two seventy three decimal four, ठीक। तीसरा क्वेश्चन है आपका थ्री हंड्रेड हो जाएगा ये, क्योंकि हंड्रेड के स्थान पे थ्री है, ये टेंथ के स्थान में फिफ्टी है और वन के स्थान में फोर है, प्लस सिक्स है टेंथ के स्थान में तो six by ten, three hundred fifty four decimal six. समझ गए आप लोग? चलिए बस समझ में आना चाहिए और कुछ नहीं। चलिए दूसरा चौथा पेज देते हैं। अब representing decimals on number line. पहले हम लोग represent fraction of number line, हमने फ्रैक्शन को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट करना सीखा था, इसमें हम लोग डेसिमल को रिप्रेजेंट करना सीखेंगे। यहाँ बस हमें टेंथ तक का ही डेसिमल को रिप्रेजेंट करना है, हंड्रेड थाउजेंड इसके बाद वाले लेक्चर में कहीं आएगा। Let us now represent decimal to a number line. अब हम नंबर लाइन पे डेसिमल्स को भी रिप्रेजेंट करेंगे। Let us represent zero point six on a number line. ये हो गया मान लो नंबर लाइन, ये जीरो हो गया, जीरो पॉइंट सिक्स है, ठीक है। तो टेंथ है, क्योंकि टेंथ है क्योंकि एक ही डिजिट आ रहा है, क्या बताया था, टेंथ, हंड्रेड, थाउजेंड, टेन थाउजेंथ, ये टेंथ है, तो जीरो पॉइंट सिक्स है, तो इतना तो आपको पता चल रहा होगा ना कि जीरो और वन के बीच में होगा। जीरो वन के बीच में ये टेंथ में है, क्योंकि इसका पोजीशन जो है ये टेंथ डेसिमल है, तो दस भाग में बांटेंगे, one two three four five six seven eight nine, ये दस भाग में हो गया, ठीक है। अब इसमें से करना है ये, ये जीरो पॉइंट वन हो जाएगा, जीरो पॉइंट टू हो जाएगा, जीरो पॉइंट थ्री हो जाएगा, जीरो पॉइंट फोर, यहाँ पे आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स, ये हो गया नंबर लाइन, ठीक है। देखिए we know that, we know that zero point six is more than zero but less than one, मतलब कि हमें पता है कि जीरो पॉइंट सिक्स जो है वो जीरो से बड़ा है, ठीक है, क्योंकि जीरो से बड़ा दिख ही रहा है, इसमें क्या है, और वन से छोटा है, ठीक। There are six tenths in it, divide the unit length between zero to one into ten equal parts, मतलब कि सिक्स टेंथ है, हमने पढ़ा था पीछे के लेक्चर, पीछे वाले स्लाइड में, जीरो पॉइंट सिक्स हो गया तो मतलब टेंथ में है, तो एक जीरो को एक से सौ के बीच दस के भाग में बांट देंगे, तो zero by zero point one, zero point two, zero point three, zero point four, zero point five, zero point six, zero point seven, zero point eight, zero point nine, zero point nine के बाद क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, one point one, one point two, ठीक है। Write five numbers between zero and one and show them on the number line. Can you now represent two point three on a number line? क्या आप टू पॉइंट थ्री को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कर सकें? देखिए टू और थ्री के बीच में ही टू पॉइंट थ्री आएगा, ठीक है। देखिए टू पॉइंट ये वन हो जाएगा, टू पॉइंट टू हो जाएगा, ये टू पॉइंट थ्री हो जाएगा, ठीक है। Where will it line on the number line? तो two and three, it will be line between the number two and three, ठीक है। So one point four on the number line. इसी प्रकार हमें नंबर लाइन पे वन बाई फोर को भी करना है। देखिए वन बाई फोर किसके बीच में होगा, वन बाई फोर होगा वन और टू के बीच में, तो one by one point one, one point two यहाँ है, वन पॉइंट थ्री ये है, वन पॉइंट फोर ये है, तो यहाँ होगा वन पॉइंट फोर, ठीक है। अब देखिए अब आएगा मज़ा। Write the following numbers in the place value table twenty point five and four point two. अब देखिए कैसे करना है टेबल्स में, place value, value place value table में ये हमने बना दिया। डेस पे अभी हम टेंथ तक का ही पढ़ रहे हैं, टेंथ मतलब कि पॉइंट के, पॉइंट के मतलब एक ही डिजिट तक का डेसिमल पढ़ रहे हैं, जैसे कि seventy nine point seven, seven eighty point seven, मतलब पॉइंट के एक ही डिजिट तक का हम डेसिमल पढ़ रहे हैं। इसके बाद वाले में टेंथ, टेंथ हो गया, हंड्रेड पढ़ेंगे, ठीक है। ये हो गया आपका, हमें कितना का रिप्रेजेंट करना है, ट्वेंटी पॉइंट फाइव को करना है, ठीक है। ट्वेंटी पॉइंट फाइव है, ये हो जाएगा टेंस, ये हो जाएगा वंस, ये हो जाएगा टेंथ। टेंथ में कितना है? ट्वेंटी पॉइंट फाइव। आपको ये वाला आपको ढक लीजिए, ये वाला जो है ये वाला इसको ढक लीजिए, ढक लेते हैं हम लोग, इसको ढक लीजिएगा, ठीक है। तो बचा कितना? टेन, ट्वेंटी बचा। तो इसको मतलब वंस और टेंस, तो टेंस में कितना है? टेंस के जगह पे दो है तो यहाँ दो लिख दिया, ठीक है। वंस के जगह पे कितना है? जीरो लिख दिया। और यह वाला डेसिमल के बाद वाला आप देखते हैं, क्योंकि टेंथ आया है, टेंथ डेसिमल में क्या होता है कि उल्टा ये टेंथ हो गया, फिर ये आ जाएगा कितना आ जाएगा? हंड्रेड आ जाएगा, फिर थाउजेंड आएगा। तो टेंथ ही तक का पढ़ना है अभी हमें। तो टेंथ में कितना आ जाएगा? फाइव जगह है। तो इसका कैसे लिखेंगे? जिसको ऐसे ही रिप्रेजेंट करना है, ये बनाया हुआ है, समझ में आ रहा होगा आप लोगों को। दूसरा क्वेश्चन है four point two, four point two है। फोर पॉइंट टू को इसको ये वाला जो है, ये वाला नंबर इसको हम ढक लेते हैं, ये वाला बस देखते हैं ये कितना है, इसका प्लेस कितना है, वंस प्लेस पे है। तो वंस प्लेस पे टेंस प्लस में कुछ नहीं तो जीरो लिख दिया, वंस प्लस पे फोर तो फोर लिख दिया, और टेंथ प्लस पे कितना है, इसको अब ढक लेते हैं तो हम टेंथ प्लस पे टू है, तो पॉइंट के बाद एक सिंगल डिजिट आएगा टू, तो फोर पॉइंट टू, ये ऐसे इसको लिख दिया, ठीक है। Write is following as decimal two ones and five tenth. Two ones, two ones मतलब टू में वन से गुना करना है, अब एंड के जगह पॉइंट लिखना, फाइव टेंथ बोल रहा है तो फाइव एक चुपचाप लिख दीजिए, ठीक है। टू वन जा टू डेसिमल फाइव, ठीक। इतना दिमाग लगाना है आपको बस, और कुछ नहीं लगाना है। Two ones and five tenth, two plus five tenth लिखा। Thirty and one tenth, thirty and one tenth, देखिए थर्टी लिखा है तो थर्टी लिख देंगे, एंड वन टेंथ बोल रहा है तो वन टेंथ प्लस में तो थर्टी एंड की जगह पे प्लस थर्टी डेसिमल वन, ठीक। Write each of the following as decimal, decimal में लिखना है तो thirty plus six plus two by ten, तो थर्टी प्लस सिक्स तो थर्टी सिक्स हो गया, प्लस टू बाई टेन हो गया, तो टेंथ है तो डेसिमल की एक ही बार डिजिट होगा तो थर्टी सिक्स डेसिमल टू, ठीक है। ये समझे। How many tens ones and tenth are there in number, कितने टेंस हैं इसमें? टेंस थ्री है, वी हैव थ्री टेंस क्योंकि थ्री है, सिक्स वंस है, और टेंथ कितने हैं? टू टेंथ है। Therefore decimal dependent thirty six decimal two, thirty plus six is thirty six, और टेंथ कितने हैं? टू है, तो टेंथ की जगह पे टू लिख दिया हमने, ठीक है। अब देखिए बी नंबर क्वेश्चन है six hundred plus two plus eight by two, तो सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड की जगह पे सिक्स है, टेंस के जगह पे कुछ नहीं है क्योंकि टेंस यहाँ पे दो के बाद एक भी जीरो नहीं है, तो टेंस की जगह पे कुछ नहीं तो जीरो लिख दिया हमने। और वंस की जगह पे कितना टू है तो टू लिख दिया, और एट बाई टेन है तो एट बाई टेन हो जाएगा कितना हो जाएगा? डेसिमल एट हो जाएगा, तो six zero two decimal eight, ठीक। समझ में आ रहा है? नहीं समझ में आ रहा तो प्लीज़ आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, थोड़ा टफ है लेकिन समझ में आ जाएगा आप लोगों को। देखिए अब आता है fractions on decimals. We have already seen how a fraction with denominator ten can be represent using decimal. अब देखिए डेसिमल क्या होता है कि डेसिमल में क्या होगा, उसका डिनोमिनेटर जो होगा ना वो तो उसका दस होगा या सौ होगा या थाउजेंड होगा या टेन थाउजेंड होगा, उसका डिनोमिनेटर मतलब नीचे वाला अंक जो होगा वो क्या होगा, टेन के मल्टीपल में ही होगा हमेशा, ठीक है। यही बात यहाँ बोला। हमने सीख लिया कि कैसे मतलब कि क्या है कि फ्रैक्शन को कैसे हम फ्रैक्शन एज डेसिमल रिप्रेजेंट करते हैं। We have already seen how a fraction with denominator ten can represent union. Let us now try to find decimal representation at eleven by five. हमने जान गए थे कि मान लीजिए कोई है, कोई संख्या है five by five by ten, इसको तो हम जान गए थे कि इसका रिप्रेजेंट कैसे करता है, जीरो पॉइंट फाइव कर देते थे, ठीक है। या सेवन बाई टेन है तो जीरो पॉइंट सेवन हो गया, या नाइन बाई टेन है तो हो गया जीरो पॉइंट नाइन हो गया। लेकिन अब क्या करेंगे हम लोग, अगर आ जाए eleven by five and one by two को रिप्रेजेंट करना है, eleven by five and one by two को रिप्रेजेंट करना है, बताइए क्या कीजिएगा? कुछ नहीं कीजिएगा, अभी बच्चे हो आप लोग तो सीधा सीधी आप लोग डिनोमिनेटर को क्या करना चाहोगे, टेन करना चाहोगे। तो डिनोमिनेटर को टेन करने के लिए इसमें एलेवन बाई फाइव है, डिनोमिनेटर को टेन करने के लिए क्या कीजिएगा, इसको टेन करना है तो दो से नीचे को ना कीजिएगा, दो से ऊपर भी करना पड़ेगा आपको। तो एलेवन टू जो ट्वेंटी टू और फाइव टू जो टेन, ठीक। और वन बाई टू है ये वाला क्वेश्चन, इसको भी टेन करना है तो नीचे कितना फाइव से कीजिएगा तो ऊपर भी कीजिएगा तो फाइव बाई टेन हो जाएगा, ठीक। अब देखिए एलेवन बाई फाइव का ये किया हमने, डिनोमिनेटर टेन करना है तो twelve twenty two by ten हो गया, तो ट्वेंटी टू को ट्वेंटी प्लस टू लिख सकते हैं बाई टेन है। अब देखिए इसको अलग अलग लिख सकते हैं, twenty by ten plus two by ten, ये हो जाएगा ट्वेंटी टू हो जाएगा, टेन टू जो ट्वेंटी और two plus two by ten लिख सकते हैं, वंस के स्थान पर टू है और टू बाई टेन को पॉइंट टू लिख दिया, टू पॉइंट टू हो गया। अब इजी मेथड मैं आपको बताता हूँ, सीधा सीधी मेथड, ठीक है, सीधा सीधी मेथड बताता हूँ, इतना दिमाग नहीं लगाना है आपको, लेकिन कॉन्सेप्ट के लिए वो आपको समझना पड़ेगा। जैसे ट्वेंटी टू बाई टेन है, ठीक। अब करना क्या है, आपको मैंने बताया था कि वंस डेसिमल में जैसे होता है थर्टी नाइन पॉइंट फाइव, इसको हम टेंथ पढ़ते हैं, लेकिन इसको अगर हम ढक लेते हैं तो इसको वंस पढ़ते थे, इसको टेंथ पढ़ते थे, तो वंस वाले जगह पे ये क्या हो गया, वंस जिसको बोलेंगे ये पॉइंट आ गया है, ठीक है, इतना आप याद रखिएगा। तो इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे हम लोग, ट्वेंटी टू बाई टेन है, ठीक है, तो इस जीरो के लिए टू हो गया, ठीक है, और ये वन के लिए यहाँ पॉइंट लिख दीजिएगा तो टू पॉइंट टू हो गया। एक और से क्वेश्चन लेते हैं, थर्टी थ्री पॉइंट टेन है तो जीरो के लिए थ्री हो गया, वन के लिए यहाँ पॉइंट ले लीजिएगा। अब मान लीजिए कि थर्टी नाइन बाई टेन है, तो जितना नीचे होगा जीरो के लिए थ्री हो गया, वन के लिए यहाँ point thirty nine decimal point three हो गया। ऐसे ही आपको रिप्रेजेंट करना है। जैसे अब वन बाई टू का है, वन बाई टू को हमें सबसे पहले क्या करना है, आपको डिनोमिनेटर टेन करना है, तो पाँच से ऊपर नीचे गुना किया तो फाइव बाई टेन हो गया, ठीक है। ये तो हो गया आपको जीरो के लिए फाइव हो गया, और क्या करना था आपको, पॉइंट करना था ना, तो वन के लिए क्या है पॉइंट लिख दो, तो पॉइंट फाइव हो गया आंसर। लेकिन पॉइंट फाइव होगा तो अगर आप जीरो यहाँ लगा दीजिएगा तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, तो जीरो पॉइंट फाइव हो गया आंसर, ठीक है। समझ में आ रहा है आप लोगों को, समझ में आना चाहिए। देखिए अब किताब में क्या लिखा है ये समझते हैं। In nine one by two the denominator is ten, for writing decimal notation the denominator should be ten. Decimal में हमको चेंज करना था डिनोमिनेटर दस होना चाहिए। We already know how to make an equivalent fraction. हम पहले इक्विवेलेंट फ्रैक्शन कैसे बनाते हैं जान गए हैं। क्या करते हैं, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में सेम से गुना कर देते हैं। तो वन बाई टू है, जिसका डिनोमिनेटर टेन करना है तो फाइव से ऊपर नीचे गुना करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव होगा। Therefore one by two is equal to zero point decimal notation, ठीक है। अब देखिए डेसिमल एज फ्रैक्शंस, अब डेसिमल्स को कैसे फ्रैक्शन में बदलेंगे हम। Till now we have learn how to write fraction with denominator, मतलब कि हम लोग जान गए टिल now, अभी तक हमने जाना कि कैसे, मतलब कि how to write fraction with denominator ten, denominator ten जिसका होगा उसको फ्रैक्शन कैसे लिखेंगे, उसको डेसिमल में कैसे करेंगे। टेन टू और five as decimal, how can we write a decimal number like one by two as a fraction. One by two है उसको फ्रैक्शन में कैसे लिखेंगे, तो सीधी सी बात है, जैसे कि मैंने आपको बताया था ट्वेंटी टू बाई टेन है, तो इसके लिए आपने जीरो के लिए ये टू हो गया, वन के लिए ये हो गया। उसी प्रकार वन बाई टू है, देखिए वन बाई टू है, ठीक, तो वन को इधर लिख दीजिए, टू कितना है समय टेंथ के समय टू प्लस टेन हो गया। अब देखिए बटा पर जोड़ आपको आता होगा, जहाँ तक मुझे आता है, दस हो गया, इसका एलसीएम ये नीचे भी वन है, एलसीएम टेन हो गया, ये टेन, टेन से वन में कितना से गुना करेंगे टेन आएगा, तो टेन से करेंगे, टेन में ऊपर गुना कर देंगे, नीचे क्या तो ऊपर भी करेंगे तो टेन प्लस टू, तो कितना आ गया twelve by ten, twelve by ten आ गया, ये हो गया आपका वो हो गया, ठीक। अब देखिए ट्वेल्व बाई टेन आंसर, ये देखिए ट्वेल्व बाई टेन आंसर आ गया, ठीक है। ये एग्जाम्पल है, एक्सरसाइज अभी हम देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगी। चलिए अब देखिए वन बाई टू है, इसको हमें फ्रैक्शन बदलना है, तो क्या करना है कि ये डेसिमल की जगह पे हमें नीचे वन लिख देना है, ठीक। और डेसिमल के बाद कितने डिजिट है, एक डिजिट है, दो, तो इसको एक जीरो इधर लिख देना है, ठीक है। तो ट्वेल्व बाई टेन हो गया। कैसे समझाया मैंने आपको, अगर किसी डेसिमल को फ्रैक्शन में बदलना हो तो क्या करना है, देखिए वन पॉइंट टू है तो डेसिमल की जगह इस डेसिमल को हटा के डेसिमल की जगह पे वन लिख देंगे नीचे, और डेसिमल के बाद कितने अंक है तो वन अंक है, तो वन अंक है तो एक जीरो, ठीक है, समझ गए। यहाँ तक हमने eight point eight point eight chapter को इंट्रोडक्शन पार्ट पे ख़त्म कर लिया है। अब एक्सरसाइज एट पॉइंट वन जो है आगे के लेक्चर में बनाएंगे। एट पॉइंट वन में कितने क्वेश्चन ये देख लेते हैं पहले, दस क्वेश्चन है, ठीक है। हम सभी चीज़ को अच्छे से अभी टेंथ हम पढ़ेंगे, उसके बाद देखिए हंड्रेड आएगा, हंड्रेड किसे बोले, सब ईजी हो जाएगा आप लोग के लिए, ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। चलिए।